Hello friends and student, very welcome to our YouTube channel Guruji4HighSchool. आपके अपने ही YouTube channel Guruji4HighSchool में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये वीडियो पुनः आपके सामने मैं लाया हूँ और ये वीडियो पुनः ऑन डिमांड वीडियो है। ऑन डिमांड वीडियो जैसा आप जानते हैं, आप क्वेश्चन पूछते हैं और हम उनके आंसर आपको वीडियो के रूप में बना के देते हैं। तो आज के इस ऑन डिमांड वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन पूछा गया है रीना यादव ने झज्जर हरियाणा से, टेंथ क्लास की स्टूडेंट हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका रीना जी, आपने हमसे एक क्वेश्चन पूछा और हमें बड़ी खुशी होती है कि हम आप जैसे स्टूडेंट्स के द्वारा जो ये प्रयास किए जाते हैं और जो आपकी ये जो क्यूरियोसिटी होती है, आपकी जो ये पढ़ने की जो ललक होती है, उस पर उस पर हम थोड़ा बहुत आपकी मदद कर पाते हैं, हमें खुशी होती है। तो चलिए व्यूअर्स देखते हैं कि रीना जी ने ये क्या क्वेश्चन पूछा हुआ है और इस क्वेश्चन की विशेषता क्या है। चलिए बोर्ड की तरफ। तो फ्रेंड्स ये लिखा हुआ बोर्ड पर सवाल, आप चाहो तो आप भी पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ प्रश्न लिखा हुआ है, एक बहुपद px को x स्क्वायर माइनस चार से भाग करने पर भागफल x एवं शेष तीन आता है, px का मान ज्ञात कीजिए। It's a very simple, you have a polynomial, okay, just, uh, listen me carefully. You have a polynomial dividing by x square minus 4 and after the division the quotient is x and the remainder is 3, then find the polynomial px. बहुत साधारण है कि x स्क्वायर माइनस चार से हम भाग कर रहे हैं, भाग करने पर आपका भागफल x आ रहा है और जो शेष फल आ रहा है वो तीन आ रहा है, तो उस पॉलिनोमियल यानी कि उस बहुपद का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा, इस सवाल को सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बात यहाँ पर थोड़ा बताना चाहता हूँ। वैसे जनरल पता सबको होगा ही, लेकिन फिर भी मेरा फर्ज आपको बताना। यहाँ पर मैं ये फॉर एग्जाम्पल आपके सामने मैं जैसा आप करते हैं, अगर मैं जैसे पाँच को मैं भाग करूँ, जो भाग करने की प्रक्रिया मैंने तीन से मैं पाँच को भाग कर रहा हूँ, इसका ये थोड़ा अलग से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जब तीन से आप भाग करोगे तो आप क्या कर देखो, तीन एकम तीन जाएगा, इस तरह से भाग करोगे तो पाँच में तीन गया दो, ये दो आपका क्या बचता है, शेष बचता है। ये आपका शेष है, ये आपका भागफल है, ये आपका भाजक हो गया, ठीक है, और ये आपका भाज्य हो गया। ये तो सबको पता होगा, जो हिंदी मीडियम वाले छात्र हैं वो जानते हैं, बाकी इंग्लिश वाले जैसे आप जानते हैं, ये आपका रिमाइंडर हो गया, ठीक है, ये आपका क्वोशेंट हो गया, ठीक है, ये आपका dividend हो गया और ये आपका divisor हो गया, ये सब जानते हैं, ठीक है, ये सारा। तो यहाँ पर एक चीज थोड़ा ध्यान से देखिए, ये जो सवाल आप भाग आप कर रहे हो तो ये पांच में आपने तीन का भाग दिया तो तीन कम तीन, पांच तीन का दो बच गए। तो अगर ध्यान से देखो तो आप देखो मैं करूँ ना, तीन एकम तीन, तीन को एक गुणा किया, तीन एकम तीन और दो पाँच, देख रहे हैं आप, तीन एकम तीन और दो पाँच, यानी कि भाजक यानी कि divisor एंड भागफल यानी कि क्वोशेंट को गुणा करने के बाद यदि उसमें मैं रिमाइंडर यानी कि शेष को जोड़ दूं तो हमारे पास भाज्य आता है यानी कि dividend आता है। तो इससे एक फॉर्मूला बन जाता है, सिंपल सा फॉर्मूला बनता है कि dividend बराबर dividend यानी कि आपका भाज्य बराबर होता है, ये बराबर होता है भाजक यानी कि divisor, divisor यानी कि जिसको आप भाजक बोलते हो, भाजक गुणा आपने ये किया भागफल, भागफल क्या ना, भागफल इसको जिसको आप क्या बोलते हो, कोशेंट बोलते हो, मैं इसको हल्का लिखा कोशेंट बोलते हो, और प्लस उसमें क्या जोड़ देते हो, remainder यानी कि शेष को आप उसमें जोड़ देते हो जिसको आप remainder बोल रहे हो। ये तो सिंपल सा फॉर्मूला बन गया कि dividend equal to divisor into quotient plus remainder, ये या भाज्य बराबर भाजक गुणा गया भागफल प्लस शेष, ये आपका फॉर्मूला बन गया। तो इस फॉर्मूले से क्या हमको ये निकलता है, इसी फॉर्मूले से हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो यही वो विशेष बात थी मैं जो बताना चाह रहा था आपको, वेरी सिंपल। तो ध्यान से देखिए dividend आप अब देखो ये मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है, ये मिटा रहा हूँ। तो फॉर्मूले के हिसाब से आपके पास क्या आया, dividend भाज्य, dividend आप यहाँ पर क्या है ये बोलो ना एक बहुपद। अब देखो dividend बहुपद को भाग करने पर यानी कि dividend आपका क्या है इसमें, इसमें पी एक्स आपका dividend है, तो यानी कि इस तरह से होगा ना, ये पी एक्स को आप इस ढंग से भाग कर रहे हैं, किससे भाग कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर माइनस चार से भाग कर रहे हैं, आपका क्वोशेंट एक्स आ रहा है यहाँ पर जो भी आएगा, और remainder आपका आ रहा है तीन। इस, इस तरह से ये सवाल है। तो यहाँ पे क्या इसको गुणा करोगे फिर इसमें जोड़ोगे बराबर ये कर दोगे, तो यानी कि फॉर्मूला बनेगा पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस चार इंटू कोशेंट यानी कि आपका भागफल और प्लस आपका शेष, शेष आपका है यहाँ पर तीन। वेरी सिंपल, बस ये फॉर्मूला के सामने रखा है यहाँ पर, तो रखते जाइए मान। तो पी एक्स बराबर हो जाएगा आपका, इसको एक्स से गुणा कर दीजिए तो एक्स का एक्स स्क्वायर से गुणा होगा तो एक्स क्यूब होगा, माइनस एक्स का माइनस चार से गुणा होगा तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा और ये प्लस थ्री। तो यानी कि पी एक्स की जो वैल्यू आपके पास आई वो x square sorry not x square sorry sorry x cube, x cube minus four x plus three. तो this is the right answer of this question, यानी कि ये जो है x, x cube minus four x plus three इस वाले क्वेश्चन में जो आपके पास पूछा गया उसका क्या है राइट आंसर है। तो कहने का तात्पर्य मेरे यहाँ पर यह है कि मेनली आपका जो फॉर्मूला आपका बन रहा है ये सवाल उसी फॉर्मूले से क्या होगा, सॉल्व होगा। और ये अक्सर एक एक नंबर के क्वेश्चन में आपके एग्जाम में आते हैं। जो बच्चे अब टेंथ में गए हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और खैर जिन बच्चों ने टेंथ कर लिया कोई बात नहीं, पर जो अभी टेंथ में ये गए हैं या जो ऑलरेडी जो नाइन्थ के स्टूडेंट्स हैं या एट्थ के स्टूडेंट हैं, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि छोटा सा सवाल है। तो ये जो एग्जाम देंगे उनके लिए तो है ही, लेकिन ये नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्या है, बहुत अच्छा सवाल है। तो रीना जी बेटा आपने अगर देख लिया ये क्वेश्चन, वीडियो आप देख रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ आपका आंसर आपको सेटिस्फाई कर रहा होगा कि हाँ ये आंसर बिल्कुल सही है। और बाकी आपको वीडियो अगर पसंद आए तो उसको लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। बाकी और स्टूडेंट्स से और व्यूअर्स से जो और भी मेरे फ्रेंड्स हैं वो अगर इस चैनल को अभी नए नए इस चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो वीडियोज़ हमारी और वीडियोज़ आप चाहो तो उनको भी देख लीजिएगा, उन्हें लाइक कर दीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद प्लीज़ बेल आइकन को ऑल पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा, जैसे कि आपके सामने ये रेड सर्कल में हुआ पड़ा है। इस तरह से करेंगे तो हमारी की वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएँगी। तो बस आज के लिए इतना ही। जल्दी आऊँगा एक नए वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ और एक नए ज्ञान के साथ। तब तक मुझे अनुमति दीजिए। धन्यवाद।